वेलकम टू डिजिटल अध्यापक ना इसी यहार वन कॉश्चन इस देर वाट इस दिफ्रें बोलस और काईम बोलस और काईम के बारे में आपको पहले नहीं पड़ा होगा यह क्रास्टेंस से इस्ट आपता बेसिकली बोलस और काईम होता क्या है कि जब हम किसी food particle को हम लेते हैं यानि अपने अंदर, माउथ के अंदर वह मिश्री तरहते हैं तो जो food particle होता है उसको जब breakdown होता है उसका simply digestion होता है, physical digestion जब होता है तो वह हमारे saliva के साथ mix हो जाता है और जब कोई food particle, यानि digestive food particle अगर जब saliva में साथ mix होता है तो वो soft हो जाता है तो उस structure को बोलते हैं क्या? bolus उस structure को बोलते हैं bolus अब इस bolus को जब हमके इंगल्फ करते हैं यानि घोटते हैं तो ये की जाता है हमारे कहा? इस डमप में जहां के present होता है हमारा gastric juice अब इस structure को बोलते हैं क्या? काइन यानि basically आप देख रहे हैं क्या? कि bolus जो हुआ food plus saliva is called as bolus and bolus plus gastric juice which are present inside the system is called as काइन this is the single difference between bolus and काइन simply bolus softest part of food करते हैं जब food soft हो जाता है digested food soft हो जाता है तो इसको bolus होते हैं और जब यह bolus digestion start हो जाता है यानि maximum digestion इसका start हो जाता है तो इसको basically काइन गोलते हैं this is the single difference between bolus and काइन thank you